दोस्तों आज मैं खड़ा हूँ कैमसिक इलेक्ट्रॉनिक्स मीरा रोड मुंबई में और ये एक छोटा सा बहुत ही खूबसूरत स्टोर है जहाँ आपको मिलते हैं बहुत सारे used camera and lenses and even laptops. तो आज का वीडियो को बनाने का मकसद यही है दोस्तों कि यूज्ड कैमरा क्यों खरीदना चाहिए और किस प्राइस रेंज के अंदर आपको इस शॉप के अंदर अलग अलग कैमरा लेंसेज आपको मिल जाएंगे beginner लेवल से लेके प्रो लेवल तक के। तो मेरे साथ में इस, इस वक्त मिस्टर मुस्तफ़ा, और मुस्तफ़ा से हम बात करें आगे की, उसके पहले मैं सिर्फ आपसे यही कहना चाहूँगा, welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena, let's get started. So first of all thanks for having me Mustafa ji. आ, इतने सारे आपने यहाँ पर ब-, खूब सारे यूज्ड कैमरा लेंसेज रखे हुए हैं, इनके बारे में हम बात करते हैं, लेकिन उसके पहले एक छोटा सा सवाल आपसे पूछना चाहूँगा, क्यों यूज्ड कैमरा खरीदना चाहिए किसी फोटोग्राफर को?
क्योंकि अ, सर बहुत से टाइम क्या है कि आपका जो लेंसेज वगैरह है आप देखने जाओ तो लैक्स के ऊपर इन्वेस्टमेंट होती है। अगर प्रोफेशनल कोई फोटोग्राफर है उसको लैक्स में इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। बट वही सेम चीज़ क्या है कि किसी को अ, एक लाख का लेंस है तो समथिंग फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड में मिल जाएगा उसको। उसमें क्या है कि उसका फोर्टी थाउजेंड से वो सेव हो जाते हैं। और प्लस हमारी खासियत ये है शॉप की कि हम सेकेंड हैंड है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आज आप टेबल पे चेक कीजिए, अगर कल कुछ हो जाता है तो आपको कहीं और ले जाना है, ऐसा नहीं। हमारी सर्विस वारंटी भी उसके साथ हम वन ईयर के प्रोवाइड करते हैं, तो उसके में आपको एक टेंशन फ्री आप हो सकते हो कि मैं अगर यहाँ से मैं लूँगा तो मुझे जेन्युइन प्रोडक्ट ही मिलेगा। और ऐसा रहता है कि इसमें आपको सेकंड में अच्छे कंडीशन के प्रोडक्ट जो लगभग नए के बराबर रहते हैं वैसे टाइप के भी मिल जाएंगे मेरे पास, जो आपको ट्वेंटी थर्टी फोर्टी परसेंट कम प्राइस में मिल जाएंगे। वह फोर्टी परसेंट आपकी सेविंग हो रही है, that's absolutely a good point. Plus उस पर वारंटी किसी किसी पे कंपनी की मिलती है, किसी हर प्रोडक्ट पे, बाकी हमारा वारंटी अवेलेबल रहता ही है। तो आराम से कोई भी प्रोडक्ट यहाँ से ले सकते हैं। प्लस उनका हंड्रेड एंड टेन परसेंट पैसा बचेगा ही, और वो पैसा बचा के आप कुछ और चीज़ में इन्वेस्ट कर सकते हो, like accessories and moto bodies and etcetera.
Okay okay, that's wonderful. So basically आपका, आपका कहने का मतलब ये है कि अगर कोई आदमी अपनी प्रोफेशनल लेवल पे जा रहा है या इवन beginner लेवल पे जा रहा है, तो यहाँ पर एक कम पैसे के अंदर उसे एक प्रो लेवल की बॉडी भी मिल सकती है, एक मिड बजट की बॉडी मिल जाएगी कम पैसे के अंदर, एंड सारे features तो मिल ही रहे हैं आपको उसमें, ब-, और पैसा भी आपकी पॉकेट से कम जा रहा है।
बिल्कुल, yes yes, absolutely absolutely absolutely
तो यहाँ पर मुस्तफ़ा जी बताइए क्या-क्या, कौन-कौन से मॉडल हैं और किस प्राइस रेंज से स्टार्ट होते हैं? क्योंकि क्या होता है ना, जैसे हमारा चैनल बहुत सारे beginner photographers देखते हैं, अब मैं भी कई बार उनको बोलता हूँ, मैंने दो वीडियोस बनाए हैं कि why you should buy used camera, तो मैंने उसमें जो रीज़न बताया था वो ये कि भाई आ, आप कोई भी अपना करियर शुरू कर रहे हैं तो शुरुआत में अगर आप यूज्ड कैमरा भी लेंगे तो कोई नुकसान नहीं है, आपको कम पैसे में आपको अच्छी बॉडीज़, अच्छे लेंसेज मिल रहे हैं और आपका जो स्किल्स हैं, क्योंकि आपके पास में अच्छी बॉडी, अच्छा कैमरा है तो स्किल्स भी आपके इंप्रूव होते हैं।
absolutely absolutely, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एब्सोल्युटली।
तो यहाँ पर किस प्राइस रेंज के अंदर आपके पास कौन-कौन से, अ, कैमरा और लेंसेज अवेलेबल हैं?
बेसिकली पहला तो मॉडल्स के ऊपर डिपेंड करता है, जितना बेसिक मॉडल लोगे उतना आपके बजट में आ जाएगा। अगर आप टेन टू फिफ्टीन थाउजेंड के रेंज में आप स्टार्ट में चाहते हो कि मुझे सिर्फ स्टार्ट करना है photography, तो वही हिसाब से भी हमारे पास मॉडल्स मिल जाएंगे। जैसा कि मैं आपको कुछ मॉडल्स यहाँ सैम्पल्स रखे हुए हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। This is twelve hundred D. तो ट्वेल्व हंड्रेड डी एक्चुअली क्या है कि ये फिफ्टीन टू सिक्सटीन थाउजेंड के रेंज में आ जाता है, क्योंकि कंडीशन में भी आप देखने जाओ दूसरी जगह पे ये सेकंड हैंड का मतलब एक्चुअली ये नहीं कि फुल्ली यूज़ किया हुआ किसी ने या फिर कुछ प्रॉब्लम आ गया होगा कि अब तब किसी ने दिया है। It's like कि किसका बजट का पैसे की ज़रूरत है, किसने बेच दिया, किसने अपडेट कर लिया, कोई यूज़ नहीं कर रहा है, किसी को गिफ्ट में मिला, तो there are several of reasons. But हमारी टीम क्या है कि फुल्ली चेक करती है कैमरा, वेरीफाइड करती है, बिकॉज हमको आगे कस्टमर्स देना है। तो हमारा मोस्टली फिफ्टीन ईयर्स से हम ये लाइन में हैं, तो और वही ट्रस्ट के साथ हम कस्टमर बना चुके हैं।
Okay, so this is very good thing कि आप कैमरा किसी से ले रहे हैं या किसी ने बेच दिया, अपग्रेड कर रहे हैं, तो आप उसको थॉरली चेक करते हैं पूरा कि उसमें क्या-क्या इश्यूज़ है, और अगर उसमें थोड़े बहुत इश्यूज़ है तो आप उस पर काम करके फिर बेचते हैं।
हाँ। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। यस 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 ज़्यादा करके ऐसा ही क्या है कि हम जो कैमरास लेते हैं ज़्यादा प्रॉब्लम वाले लेते ही नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा जो फंगस कुछ रहता है, जैसे बहुत से लोग कम यूज़ करते हैं तो अंदर डस्ट वगैरह हो जाता है, वैसे कैमरास हम ले लेते हैं, या फिर कुछ लेंस का कोई ऑटो फोकस ख़राब हो गया वैसे। बट ज़्यादा करके ninety percent are the perfect ones, ninety percent are the perfect one, ten percent में माइनर इशू रहता है जो हम ज़्यादा करके सर्विस करके भी make them ready for use. और उसके साथ भी हम वन ईयर सर्विस वारंटी देते हैं कि एक साल के अंदर आपको कुछ भी रहता है कैमरे में, you can easily approach us and we have our own technician who is sitting beside this shop only, जो भी अगर आप सर्विस की ज़रूरत पड़े तो।
हाँ, वो मैंने देखा अंदर आपने एक पूरा छोटा सा एक वर्कशॉप अपना कुछ एक लैब बनाया हुआ है पूरा।
<laughs> मिनी मिनी एब्सोल्युटली, तो कस्टमर को कहीं जाने की ज़रूरत भी नहीं है, वो यहाँ यही शॉप पे आप बैठे बैठे आपका सर्विस भी हो जाता है।
Okay okay, this is this is great. So Mustafa, जैसे ये आपने बताया ट्वेल्व हंड्रेड डी, इसका क्या प्राइस है आज की डेट में?
yes. ये आपको सर स्टार्ट हो जाता है फिफ्टीन टू सिक्सटीन के रेंज में आ जाता है। इसमें बेसिकली एटीन मेगापिक्सल होता है ये, और फुल एच डी आप इसमें वीडियो शूट कर सकते हो। And this is basically a perfect, या this is with the lens and you can look at the condition also Mahesh ji, कि आपको कंडीशन सेकेंड हैंड कोई कह नहीं सकते ये कंडीशन सेकेंड हैंड है, बिकॉज हमारे पास ज़्यादा करके uh, कहना चाहेंगे तो टेन परसेंट यूज़ किया हुआ, फिफ्टीन परसेंट यूज़ किया हुआ, एट्टी फाइव परसेंट कंडीशन में कैमराज मिल जाएंगे आपको,
This is with camera lens? No, this is, I can see it's it's almost like a brand new camera. मैं थोड़ा मेरे डीओपी को बोलता हूँ एक बार थोड़ा सा पास से लेके देखें इस पर।
पूरा ब्रांड न्यू कंडीशन में।
सो बिल्कुल बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन है, दैट्स ट्रू। तो ये एक चीज़ बहुत अच्छी है।
और
उसके अलावा और कौन कौन से मॉडल्स हैं, क्या क्या प्राइस रेंज में अपने पास है? ये तो बहुत बिगनर लेवल का हो गया, इसके ऊपर अगर थोड़ा जाए हम,
उसके साथ यस, इसके ऊपर जाएंगे तो आपको सीधा और प्रोफेशनल में मैं दिखा दूँ, दिस इज़ फिफ्टीन हंड्रेड डी. तो अभी ये भी बिगनर लेवल है फिफ्टीन हंड्रेड डी, किसको ज़्यादा मेगापिक्सल चाहिए तो इसमें ट्वेंटी फोर आ जाता है, कुछ ऐड कर दिया मेगापिक्सल, कि उसको अपडेट में भी जाना है तो ये भी आपको मिल जाएगा।
ये भी बिगनर लेवल ही है, फिफ्टीन हंड्रेड डी।
प्लस मैं आपको कुछ प्राइसिंग्स के बारे में बता दे जाऊँ, जैसे कि आप सेकंड में लोग सोचते हैं सेकंड मतलब फुल्ली यूज़ कंडीशन बेकार रहेगी उनका सन, बट कंडीशन सेकंड में भी अच्छी रहती है। तो जैसा तो हाँ, तो ये कंडीशन में आपको हाँ, तो ये ये कैमरा से जो भी आपको मैं प्राइसिंग्स बताऊंगा, अगर अभी नया कंडीशन के मैं प्राइसिंग बता रहा हूँ, कभी मेरे पास और और बेटर कंडीशन में आया तो मे बी थाउजेंड फिफ्टीन हंड्रेड इंक्रीज होता है।
नो मैं this is very nice, मैं देख सकता हूँ पूरा कि कंडीशन इसका काफ़ी अच्छा है, एज गुड एज अ न्यू, कोई डस्ट वस्ट नहीं है।
बट क्या है कि अगर सेम कंडीशन में है तो वही प्राइसिंग में जो आपको हम वीडियो में बता रहे हैं वही प्राइसेस वगैरह रहता है। ये मैं क्लियर करना चाहता हूँ आप लोगों
ओके, अब इसके ऊपर अगर हम चले तो और कौन से मॉडल्स अभी अवेलेबल हैं आपके पास?
को। उसके ऊपर चलेंगे तो हमारे पास टू हंड्रेड डी वगैरह अवेलेबल है। टू ये टू हंड्रेड डी आप, दिस इज़ मार्क वन.
ये किस प्राइस में है अभी? कैनन 200D मार्क टू है या पुराना वाला मार्क वन?
हाँ, this is mark one, this will cost you, this absolutely in brand new condition. We have one year, one year warranty is remaining with the company.
warranty. अच्छा, still come warranty is remaining.
हाँ, still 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 ये आपको थर्टी से लेके थर्टी टू के रेंज में आ जाएगा ये कंडीशन में।
Okay okay, और क्या प्राइस में है ये? ओके,
अगर आप उसको यूज़ कंडीशन में लेते हो तो ये आपको ट्वेंटी सिक्स से लेके थर्टी के रेंज में आ जाएगा।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये कैनन 200D पुराना वाला जो मॉडल है ये थर्टी थाउजेंड के आसपास बता रहे हैं। It's a very good condition और इसमें एक साल की वारंटी ऑलरेडी कंपनी का रिमेनिंग भी है अभी तक।
Absolutely brand new condition. Yes yes yes,
तो ये एक बहुत अच्छी बात है, आपने बहुत अच्छे यहाँ पर कैमराज रखे हुए हैं मुस्तफ़ा।
with warranty वाला
इसकी हाँ, तो अगर आप beginner फोटोग्राफर हैं, बजट कम है, टाइट है बजट पर, तो एक बार आप इनकी शॉप पे आके ट्राई कर सकते हैं। आप पहले चेक करिए, सेटिस्फाई हुई हो तभी आप जो अपना पैसा इसमें इन्वेस्ट करें।
बिल्कुल। हाँ, आप जितना चाहे उतना आप चेक कर लीजिए, बट आपसे पहले हम चेक करते हैं तभी हम एक साल की वारंटी प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर कोई रहेगा कि आपको यहीं चेक करके लेके जाना है तो डोंट ट्रस्ट देम, आप वहाँ से मत लेना, because ज़रूरी है आपको हर एक इलेक्ट्रॉनिक आइटम के पीछे सर्विस वारंटी ज़रूरी है। तो इसके लिए हम पहले चेक करेंगे, फिर आप भी चेक करो आराम से। When you are satisfied with the product, when you happy then buy. और हम आपको उसके साथ बिलिंग विलिंग परफेक्ट एक्सेसरीज के साथ देते हैं।
अच्छा, you give proper billing and everything.
हम proper billing रहता है हमारा, शॉप का बिलिंग रहता है, उसमें प्रॉपर हम कैमरे के साथ एक्सेसरीज देते हैं, जैसे कि ये आपको लेंस वगैरह है, कुछ फिल्टर्स वगैरह हम गिव अवे में दे देते हैं, कुछ ट्राईपॉड्स दे देते हैं।
Okay,
तो लोगों को क्या है कि जो माइनर चीज़ है,
हाँ वो मैंने अभी देखा आपके कस्टमर आया था तो आपने शायद उनको कुछ एक कुछ फ्री भी दिया था।
हाँ मैंने उन हाँ उनको एक ट्राईपॉड, एक उनको मैंने गोरिल्ला ट्राईपॉड फ्री दिया, फिर I gave him a good thirty two G B memory card. तो ऐसा रहता है, अपने को अच्छा लगता है जब कस्टमर बजट नहीं है, चलो हम अपना तरफ से जितना हो सकता है उतना हम गिव अवेज में गिफ्ट्स वगैरह देते रहते हैं कस्टमर को।
सी, आ, आपके शॉप का वीडियो बनाने का एक मकसद यही था कि बहुत सारे लोग जो है ना वो वो लोग कई बजट नहीं होता, but they want to have a good camera body. अब ये तो beginner लेवल के हो गया, मान लो किसी को खरीदना है थोड़ा फाइव डी मार्क फोर या फाइव डी मार्क थ्री, जो कि बहुत अच्छे कैमराज है, पुरानी बॉडी हो गई है, but still you can shoot great pictures with those cameras like.
एब्सोल्युटली। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। It's like old is gold, मतलब पुराना बट अभी के टाइम पे भी बहुत वंडरफुली परफॉर्म कर रहे हैं।
तो हाँ, तो राइट राइट,
और क- यही चीज़ देखोगे कि आप इतना पुराना बट तभी भी इतना अच्छा कंडीशन में कैसा है।
ये ये कौन सा मॉडल है?
This is five D mark three.
हाँ, फाइव डी मार्क थ्री। तो दोस्तों ये मैंने भी बहुत यूज़ किया five D mark three, it's one of the best camera I think Canon ने बनाया है एंड स्टिल।
Absolutely.
और ये क्या प्राइस में अभी मुस्तफ़ा?
आ, देख लीजिए आपको जो ये कंडीशन अभी मिल रही है ना, this is just like new, cause ये सामने वाली पार्टी ने बस लिया था शौक के लिए, कॉज फुल फ्रेम में वो टाइम पे फाइव डी की बहुत डिमांड थी, तो फाइव डी फाइव डी करके ही परचेज है फाइव डी मार्क थ्री, बहुत बहुत कम यूज़ किया है। तो ये आपको बॉडी के प्राइसेस वो स्टार्ट हो जाते हैं सिक्सटी थाउजेंड से लेके सेवेंटी थाउजेंड में, फिफ्टी फाइव फिफ्टी में भी हो जाता है। जैसा कंडीशन डाउन होती जाएगी ना, ये लेना चाहेंगे तो ये आपको सिक्सटी में मैं आपके लिए दे दूँगा।
पर्टिकुलरली इसका क्या प्राइस है अगर कोई लेना चाहे? सिक्सटी थाउजेंड के अंदर फाइव डी मार्क थ्री आपको दोस्तों मिल रहा है यहाँ पर। और जैसा ये बता रहे कि कंडीशन बहुत अच्छी है, टेस्ट करके आप इस पर टेस्ट इमेजेस लीजिए, सारे फीचर्स चेक करिए, पूरा बॉडी जो है थरोली चेक करिए, उसके बाद ही आप पैसे इन्वेस्ट करें।
एब्सोल्युटली फ्रेश कंडीशन
सो नॉट बैड, सिक्सटी थाउजेंड में आपको एक फुल फ्रेम कैमरा मिल रहा है।
और इतना फ्रेश कंडीशन है। बहुत सा ऐसा है कि लोग कुछ भी कंडीशंस का दे देते हैं, मतलब सेकेंड हैंड ही तो आपको ये दे दो। मैं चाहता हूँ मेरे पास जो क्लाइंट आए मैं उनको ऐसा कंडीशन का चीज़ दूँ कि वो जब दूसरे के पास लेके जाए तो उनको कोई ये नहीं बोले आप सेकेंड हैंड लो, उनकी चीज़ दे के बोले अरे आप तो नया लेके आए हो ही नहीं सकता, इतना अच्छा कैसे मिल सकता है।
ओके,
तो वहाँ आके यहाँ आके उनको ये एक्सपीरियंस ज़रूर मिलेगा।
चलिए बहुत अच्छी बात है ये। इसके ऊपर अगर हम जाएँ तो और कौन सा कैमरा है अपने पास?
इसके ऊपर आप जाएंगे तो फाइव डी मार्क फोर वगैरह भी अपने पास अवेलेबल होता है।
ओके,
जैसे आप यूज़ कंडीशन में देखो, this is use like one point five years use किया है सामने वाले ने।
हाँ हाँ, जैसे यहाँ थोड़ा मैं देख पा रहा हूँ इधर नीचे थोड़ा डेंट है इधर।
हाँ हाँ, थोड़ा बहुत यूज़ किया बिकॉज उसने ज़्यादा करके ट्राईपोड पे यूज़ किया है उसको, ही इज़ अ वीडियोग्राफर।
हाँ,
तो आपको ऐसा यूज़ में भी चाहिए तो ये कम में आपको आ जाते हैं, जितना ज़्यादा कम कंडीशन रहेगा वही कम बजट में आपके बैठ जाएगा।
ओके,
फिर इसके ऊपर आप और कंडीशन बढ़ती है, जैसा कि something is use for only two months और थ्री मंथ्स यूज़ किया हो रहा है, तो वैसा कोई लेता है तो उनको वो हिसाब से लगभग न्यू जैसी कंडीशन सस्ते में आ जाती है।
तो आप अपने कस्टमर्स को बता देते हैं कि भाई देखिए यहाँ पर डेंट है, थोड़ा इधर है, या उसने ज़्यादा, जैसे आपने मुझे बताया वीडियोग्राफी पे यूज़ किया है,
हाँ हाँ बिल्कुल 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 वीडियोग्राफर ने यूज़ किया हुआ है ट्राईपॉड्स वगैरह में वन पॉइंट फाइव इयर्स का यूज्ड है ये। और ये आपको बॉडी अगर लेने जाते हो तो वन लाख से लेके वन लाख टेन थाउजेंड के रेंज में आपको फाइव डी मार्क फोर मिल जाएगा।
तो ये इसका, तो अभी इसका अगर पर्टिकुलर इसका क्या प्राइस होगा?
ये वन टेन से लेके वन ट्वेंटी तक आ जाएगा। इससे डल कंडीशन लोगे वन से लेके वन टेन, उसके बाद प्राइसेस इंक्रीज होते हैं according to the condition. But ऐसा है कि जो नया बॉडी आपको उसमें फोर्टी टू फिफ्टी की रेंज परसेंट के कम आपको बजट पैसा बच जाएगा, पर कंडीशन आपको अच्छा मिलेगा।
ओके, ठीक है। ये तो आप जैसे आप बता रहे हैं एक से एक लाख बीस हज़ार में आपको फाइव डी मार्क फोर यहाँ पर आपको मिल जाएगा depending on the condition.
बिल्कुल
But एक मेरा सवाल है मुस्तफ़ा, छोटा सा, आप, उम्मीद है आप उसका आंसर करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत सारे लोग जब खरीदते हैं सेकंड हैंड कैमरा तो वो पूछते हैं शटर काउंट कितना है इसका, ये आपको भी पूछते हैं आके, तो उसका क्या एक्चुअली क्या मतलब रहता है और आम, उसका क्या आप आंसर देना चाहेंगे, मतलब जो लोग खरीदना चाहते हैं यूज्ड बॉडी?
यस, बहुत पूछते हैं। अ, पहली बात तो सर आपको बताऊं, मेरा ज़्यादा करके परचेसिंग मुंबई से ही होता है। तो ये रहता है कि जैसे आप कुछ कैमरा लेते हो, जब आप उसको हाथ में लोगे तो कंडीशन से मालूम पड़ जाता है। जैसे ये सामने वाले ने यूज़ किया है तो उसके बॉडी पे इफेक्ट है, तो अगर फुल्ली यूज़ हुआ होगा तो बॉडी पे इफेक्ट पड़ जाएगा, तो उसको आप देख के बोल सकते हैं हाँ भाई यूज्ड है तो शटर काउंट ज़्यादा ही होगा इसका। और जब आपको फ्रेश लाइक न्यू कंडीशन मिल जाएगी तो आप समझ सकते हो कि भाई कंडीशन वैसी है, तो वही हिसाब। बाकी आपको अगर चेक करना है, if you want to check the shutter count also, we are happy to.
show that also. आप चाहिए तो आप चेक कर सकते हो। बाकी हम जो परचेसिंग करते हैं हम लोग मोस्टली कंडीशंस के ऊपर लेते हैं, बिकॉज मैं ज़्यादा करके आपको मेरे पास जो मिलेगा अच्छे कंडीशन के प्रोडक्ट्स मिलेंगे जो बाहर आपको न्यू में बेच रहे हैं लोग, हमसे ले जाके they put in the such a fancy box and everything, they sell it in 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 more price and we feel like भाई उनके कस्टमर हमारे पास आ जाए तो हमारे को दस बार थैंक यू बोलेंगे वो, तो उनको इतनी अच्छी चीज़ मिल जाएगा।
हाँ हाँ, and they sell in more price. Okay, हाँ, अच्छा, ऐसे भी, ऐसा भी होता है मतलब।
एब्सोल्युटली हो रहा है मार्केट में, लोग ऐसा कर रहे हैं हमारे सामने।
ओके
आपको चीज़ दिखाऊंगा मैं, इसमें भी कुछ वीडियो में बताता हूँ आपको कि ऐसे कंडीशन का आपको ज़्यादा बाहर करके न्यू में मिलेंगे और यहाँ पर आपको सस्ते में आ जाएंगे।
ओके ओके ओके। तो दोस्तों शटर काउंट की जहाँ तक सवाल है, मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है, मेरा हमेशा से मानना है कि शटर काउंट एक परसेंट आपका हो भी गया तो भी अगर कैमरा अच्छी कंडीशन में है तो काफ़ी सालों तक चल सकता है। और अगर शटर कई बार कम, उसका अगर लाइफ नहीं भी हुआ है तो कई बार शटर ख़राब हो जाता है। इट डिपेंड्स बेसिकली आप, आप किस तरह से अपनी कैमरा बॉडी को यूज़ करते हो।
बिल्कुल बिल्कुल,
रफली यूज़ करोगे तो आपका कैमरा जो है उसकी लाइफ कम होगी, आप अच्छे से यूज़ करोगे तो अगर शटर काउंट ज़्यादा भी है तो उससे मेरे ख्याल से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता।
एब्सोल्युटली
अब बात करें फाइव डी मार्क फोर के ऊपर, फिर इसके अलावा अपने पास और कौन से कैमरा है यहाँ पे?
बिल्कुल। मोस्टली सक्सेना जी थोड़े आप लेट आए, कुछ मेरे पास वैरायटी ऑफ थे, बट अब जितना कवर कर सकता हूँ उसमें।
हाँ हाँ, नो, जैसे अभी अपन सिर्फ कैनन देख रहे हैं, बात करेगा निकॉन में।
हाँ, तो निकॉन में आप आएंगे तो निकॉन में भी आपको बेसिकली जो बिगिनर से स्टार्ट होते हैं, this is three one double zero और this is beginner camera also, किसको निकॉन यूज़ करना है कुछ उनके।
okay, हाँ, this मतलब किसी को सीखना है photography शौकिया तो दे कैन स्टार्ट विद इससे साथ एक बेसिक कैमरा के साथ।
हाँ बिल्कुल, निकॉन ऑल्सो। हाँ निकॉन से कर सकते हो। ये मैंने बॉडी आपको बताई है, इसमें आपको लेंस भी लगा के मिलेगा, complete charger, battery, bag, belt, memory card रहेगा तो मेमोरी कार्ड देंगे, बिल देंगे, वन ईयर सर्विस वारंटी के साथ वो चीज़ मिलेगी।
ओके,
इसमें आपको क्या है कि फोर्टीन टू फिफ्टीन थाउजेंड के रेंज में है। अगर आप हाँ चौदह से पंद्रह हज़ार में इसमें आप वीडियो कर सकते हो, फ़ोटो कर सकते हो और कम्प्लीटली आप बिगनिंग लेवल में आप पूरा सीख सकते हो।
ये कितना चौदह से पंद्रह हज़ार में मिल जाएगा।
फैमिली फंक्शन है घर में, शौक के लिए लेना है वो भी आप ले सकते हो, कम पैसा इन्वेस्ट करके अच्छा चीज़ यहाँ आपको मिल जाएगा।
वेरी नाइस। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो कि बहुत अच्छी कंडीशन में मैं देख रहा हूँ ये Nikon D three one zero zero. So अगर आपको शौकिया photography करनी है या बेसिक सीखना है तो हाथ साफ करने के लिए इस तरह की यूज्ड कैमरा लेना कोई बुरी बात नहीं है। और कैमरा ही है, आपको यूज़ करना है। अब यूज्ड है, नया है, नया भी लेंगे तो एक महीने के बाद यूज्ड ही हो जाता है पूरा।
बिल्कुल
तो ज़्यादा पैसा आपको खर्च नहीं करना है। And you want to learn the craft, then I always advise कि आप एक यूज्ड कैमरा से भी शुरुआत कर सकते हैं, बुरी नहीं है। Once you are confident then buy a new camera body, उसमें भी कोई बुरी बात नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और निकॉन के कौन कौन से अपने पास मॉडल्स हैं अभी?
और निकॉन में अभी आप प्रोफेशनली में देखेंगे सर तो हमारे पास D seven one double zero है, ठीक है। ये थोड़ा प्रोफेशनल में जाता है जिनको हाई लेवल यूज़ करना है।
ओके,
उसके बाद किसी को फुल फ्रेम वगैरह में भी जाना है तो we have D seven fifty.
एक प्राइस का आइडिया दीजिए, जैसे seven one zero zero second hand में कितने तक मिल जाता है आपके यहाँ?
सेकंड हैंड में लेने जाओगे यूज़ कंडीशन में, जैसा मैंने आपको कंडीशन में बता, कंडीशन के ऊपर वेरे वेरी होता है कि भाई ये कंडीशन है तो ये प्राइसिंग होगी। ये कंडीशन लो में आप लोगे तो थर्टी फाइव से थर्टी सिक्स के रेंज में आ जाएगा विथ एटीन वन फोर्टी।
Okay, with the lens.
With the lens आएगा, पूरा सेटअप की बात कर रहा हूँ मैं। फिर और कंडीशन जैसा बॉक्स है उसके साथ ब्रांड न्यू है, 95% कंडीशन है, तो five to six thousand increase हो सकता है। अगर कम कंडीशन है, 70% कंडीशन है, तो उसका कुछ है six to seven thousand less भी हो सकता है।
Okay, so it all depends on conditions दोस्तों।
Yes,
तो आप आइए चेक करिए कंडीशन कैसा है। ये कौन सा है हमारे यहाँ इधर, ये एक D ninety.
this is old and gold D ninety.
अच्छा हाँ, ये तो बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन में है यहाँ पे।
एब्सोल्युटली, सामने वाले ने बस वो कहता है ना, बहुत से लोग शौक के लिए ले लेते हैं, यूज़ नहीं करते हैं ऐसा भी।
हाँ हाँ, ये मुझे लगा नया ही है पूरा। आप देखिए, मैं थोड़ा सा क्लोजअप देखता हूँ इसका। सो दिस इज़ बिल्कुल नया कैमरा है डी नाइन्टी, हालांकि बहुत पुराना हो गया है, but it's a beautiful brand new condition.
बोलिए।
ये क्या प्राइस में अभी?
ये आपको 24 में आ जाएगा सर,
तो भाई चौबीस हज़ार विद लेंस।
विथ लेंस,
तो दोस्तों चौबीस हज़ार रुपये में आपको डी नाइन्टी मिल रहा है eighteen to one zero five lens के साथ में। एंड आई थिंक दोनों लेंस भी पूरा ब्रांड न्यू है ये।
पूरा ब्रांड न्यू सेट आया पूरा सामने वाले के पास, सामने वाले ने ना के बराबर यूज़ किया। एंड जो देखेंगे कोई कह ही नहीं सकता, जैसे सर ने बोला कि ये सेकंड मुझे नहीं लग रहा, न्यू नहीं लग रहा। जब आप शॉप पे आप विजिट करोगे, आप देखोगे यहाँ पर हमारे पास वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स हमेशा अवेलेबल रहता है।
हाँ हाँ
मतलब
हाँ, नहीं नहीं, मैं मैंने चेक किया आपका, तो मुझे मैंने देखा, क्योंकि वीडियो बनाने के पहले हम लोग भी थॉरली चेक करते हैं, तो ताकि जो इन्फॉर्मेशन है वो हमारे दर्शकों को एकदम सही और दुरुस्त मिले।
absolutely
And this is this is incredible यार, ये तो नया ही है पूरा। तो अगर आपको चौबीस हज़ार रुपये में डी नाइन्टी मिल रहा है, सीखनी है photography, और आपको आप आपका कोई ऐसा नहीं है कि अभी प्रोफेशनल लेवल पे जा रहे हैं या छोटा मोटा काम करते हैं, तो ये this is not a bad choice in twenty four thousand with lens पूरा।
absolutely, this is 105 lens and traditional. आप वेडिंग भी कर सकते हो इसे, पासपोर्ट साइज फ़ोटो के लिए, फ़ोटो शूट पोर्टफोलियो के लिए, जैसा आपको यूज़ करना आराम से कर सकते हो।
Right right, no it's it's a good camera. काफ़ी लोगों ने उस टाइम जब आया था तो इस पर बहुत अच्छी photography की है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और ये कौन सा है अभी कैमरा ये?
This is full frame D seven fifty.
Okay, this is D seven fifty. ये क्या प्राइस में है?
ये आप लेने जाओगे तो 80 से लेके 90 की रेंज में आ जाएगा विद 24 120। अभी इसका प्राइसिंग एक्चुअली क्या है ना, अभी क्या हो रहा है, कोविड की वजह से बाहर से जो इम्पोर्ट होता नहीं हो रहा, तो इसका recently price went up to 190।
Okay,
हाँ, और अभी इसका ड्रॉप होकर प्राइस 160 हुआ है। तो हाँ हाँ, या D With lens 160 हुआ है, तो मे बी अब कम हो गया ज़्यादा होगा, वो प्राइस अप डाउन हो रहा है।
और सेवन फिफ्टी का विद lens. okay,
तो कंडीशन और प्राइस के ऊपर रहता है सब। ये अगर आप लेने जाते हो 80 से 90 एंड आप और यूज़ कंडीशन ले सकते हो, basically it's a good condition camera. और आप यूज़ कंडीशन में जाते हो तो 70 से 80 से
एक क्लोजअप, इसका क्लोजअप लेते हैं एक थोड़ा सा, मैं बोलता हूँ डीओपी को ज़रा ये। और ये कितने प्राइस में आपने बताया ये वाला?
ये 85 तक आपको आ जाएगा
तो ये एट्टी फाइव थाउजेंड में दोस्तों आपको मिल जाएगा with the lens, full frame camera है Nikon D seven five zero और
with the lens D seven fifty twenty four one twenty traditional lens के साथ। अगर आप वेडिंग फोटोग्राफर, अगर आप प्रोफेशनल फोटोग्राफर हो तो you can absolutely go with this. आपको जो लेंस भी इसमें मिल रहा है ऐसा है कि आपको ट्रेडिशनल लेंस है, 1 ईयर की वारंटी है, प्लस कंप्लीट एक्सेसरीज है।
और वन ईयर का वारंटी.
मैं ये बोलना चाहूँगा, अगर आपने एक बार मुझसे सामान लिया तो आप मेरे ही कस्टमर बन के रहोगे। आप कुछ पिन भी चाहिए रहेगा तो I know that you will give me a call, because आपको जब यहाँ आओगे, जब आपको चीज़ें दिखेंगी, समझ में आएगा, तो absolutely you will love that.
Okay, no this is very good. आप जिस कॉन्फिडेंस से बता रहे हैं तो ये एक ज़रूरी भी है। एक जो भी इंसान यूज्ड कैमरा लेता है तो उसको दो चीज़ों की ज़रूरत होती है, एक तो प्राइस ठीक मिले और दूसरा होता है ट्रस्ट।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
तो अगर ये दो चीज़ उसको मिल रही है तो definitely he will come over here again and again.
एब्सोल्युटली। दोनों पे ट्रस्ट पे तो हम फुल्ली कॉन्फिडेंस हैं और सेकंड पे हमेशा हमारा परफेक्ट टेन ऑन टेन आपको मिलेगा, चीज़ भी अच्छी मिलेगी और प्राइसिंग में कम ही मिलेगा आपको। बाकी हम पूरी ये कोशिश करते हैं कि कस्टमर कहीं से बाजू से भी आए, नियर बाय से भी, उसको हम खाली ना दें, प्यार से जितना अच्छे से अच्छा कैमरा उनको मिले वो हम चाहते हैं, बिकॉज हमारे मन कस्टमर है।
अच्छा, एक चीज़, एक, एक चीज़ और पूछना चाहूँगा मुस्तफ़ा जी, जैसे ये तो आपका मुंबई में मीरा रोड में शॉप है, अब हमारा चैनल जाता है और भी बहुत सारे शहरों में, मान लीजिए कोई आउट स्टेशन का बंदा आपसे लेना चाह रहा है, वो तो यहाँ आ नहीं पाएगा देखने के लिए।
बिल्कुल, यस यस यस,
मान लीजिए कोई भोपाल से देख रहा है या जयपुर से देख रहा है या कोई किसी और शहर से, छोटे शहर से, गांव से।
बिल्कुल बिल्कुल। उसके लिए भी हमारे पास पूरा सोल्यूशन है। एक्चुअली हमारे पास पहले हम बेसिकली मुंबई में सप्लाई करते हैं, but right now we are supplying cameras in all over India. तो वो सेफली पैकेजिंग के साथ, बबल रैप वगैरह के साथ पैक होते हैं और हम कुरियर करते हैं उनको। आपको ट्रैकिंग आईडीज हम व्हाट्सअप कर देते हैं जैसे पेमेंट होता है। और किसी को कैश ऑन डिलीवरी करना है, ये मेन पार्ट, किसी को कैश ऑन डिलीवरी करना है वो भी कर सकता है। फिफ्टी परसेंट पहले डाउन पेमेंट करना पड़ेगा, फिफ्टी परसेंट कुरियर के टाइम पे। किस पास पैसा नहीं है, किस पास दो दिन बाद पैसा आने वाला है, बट वो उनको प्रोडक्ट चाहिए। क्योंकि सेकंड में कैसा है कि एक बार ये सेल हो गया तो it's like we have to wait for months के वो सेम प्रोडक्ट आएगा कि नहीं आएगा, बिकॉज ये सेकंड है, इट्स नॉट न्यू. तो न्यू में क्वान्टिटीज़ टू हंड्रेड पीसेज अवेलेबल रहते हैं कंपनी में, बट ये सेकंड में नहीं रहते हैं।
राइट।
हाँ, वो है, गया तो गया, फिर नेक्स्ट टाइम को लेके आया डी सेवन फिफ्टी बेचने, तो वो क्या कंडीशन रहेगी वो टाइम पे वैसा रहता है।
सेकंड में तो जो अभी है आपके पास वो है, गया तो गया।
तो सी ओ डी भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं, दैट्स फॉर ट्रस्ट ऑल्सो कि बहुत से लोग अरे मेरा पैसा डूब ना जाए, बट ऐसा है कि प्रीपेड में हम लोग सालों से काम कर रहे हैं, लोग फुल भरोसे के साथ करते हैं। फिफ्टी परसेंट आप सी ओ डी कर सकते हो, फिफ्टी परसेंट आप वहाँ कर सकते हो, बट फिफ्टी परसेंट पर हम फाइव परसेंट चार्जेस एक्स्ट्रा लगता है। तो अगर वो आपको सेव भी करना है तो you can do the full payment within two days के अंदर आपको पूरा कुरियर जो है आपके घर तक पहुंच जाएगा सेफली एंड सिक्योरली। और हम लोग वो बहुत टाइम से लोग आ रहे भी हैं हमारे पास दूर से, और जो नहीं आ पाते हैं उनको हम कुरियर भी कर रहे हैं।
ओके। सो बेसिकली मुस्तफ़ा जी कहना चाह रहे हैं कि ट्रस्ट करिए इन पर, ऑर्डर करिए और ये भेज देंगे। अ, बाकी का जो भी चीज़ है वो तो आप, अ, मेरा, मैं इनका डिस्क्रिप्शन में लिंक लगा दूंगा, अ, Instagram का, वहाँ आप इनको फॉलो कर सकते हैं, इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे इनकी कांटेक्ट डिटेल्स आपको सब मिल जाएगी Instagram के पेज पे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अब बात करते हैं कुछ ये लेंसेज यहाँ रखे हैं, ये किस रेंज में है।
हम्म
अब मेनली जो, अ, दो सवाल हैं जो, अ, यूज्ड कैमरा खरीदते वक्त आते हैं, लेंस खरीदते वक्त आते हैं स्पेशली, एक तो फंगस का इशू आता है और दूसरा जैसे ऑटो फोकसिंग के इशू आते हैं कि भाई ऑटो फोकसिंग बराबर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तीसरा कोई वेयर एंड टेयर तो नहीं है, वेयर एंड टेयर तो नहीं है इसके अंदर, तो उसके बारे में थोड़ा सा बता दीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल। तो तीनों के बारे में बताना चाहूँगा। जैसा हम ख्याल करते हैं कैमरे को लेने के टाइम पे, हमारी कंपनी वो भी ख्याल करती है जब हम लेंस परचेस करते हैं। तो स्लाइटली कैसा है कि फंगस वगैरह कुछ रहेगा तो हमारा सर्विस जो है हम क्लीन करके आपको दे देंगे सर्विस में, उसमें आपका perfectly as it is clean करके ऑल मिल जाएगा।
और परफेक्टली उसके साथ हम वन ईयर की सर्विस वारंटी प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आपको सर्विस में एक साल में जब आपको लगे कुछ फंगस हो गया है, कुछ मुझे ज़रूरत है, you can any time approach us and will do the cleaning and everything. But जो आपको मेरी तरफ से मिलेगा वो भी विदाउट फंगस वगैरह मिलेंगे, सब कुछ अच्छे कंडीशन में मिलेंगे। बिकॉज मैंने बोला कि बॉडी अच्छी नहीं बेचना है हमको, लेंस किसी को चाहिए तो वो लेंस ले तो वो भी बोले कि हाँ मैंने लेंस लिया तो मेरा पैसा भी बचा, प्लस मेरे को चीज़ भी अच्छी मिली।
बिल्कुल, क्योंकि क्या होता है अल्टीमेटली लेंस ही पिक्चर बनाता है। तो अगर लेंस अच्छा नहीं है, बॉडी कितनी भी अच्छी है, लेंस में कुछ भी गंदगी है या ऑटो फोकसिंग बराबर नहीं है, तो वो सारा मज़ा ख़राब हो जाता है।
एब्सोल्युटली। हाँ, उसके लिए आप क्या है कि अगर आप आते हो शॉप पे परचेज़ करते हो तो इसमें से आपको जो भी लेंस चाहिए रहेगा आप आराम से चेक कीजिए, आप बाहर आउटडोर में शूट कीजिए, यहाँ शूट कीजिए, चेक कीजिए आराम से, and absolutely I am hundred and ten percent confident कि आप उसको पसंद करोगे ही करोगे। बाकी ऐसा ही बिकॉज आपको चेक करने से पहले हम वो चेक करके रखते तब आपको हम वो चीज़ दिखाते हैं टेबल पे, ताकि आप उसको चेक करो तो वन शॉट में आपका माइंड क्लिक करे या I am getting the perfect shot and this lens is perfect for me.
Okay, this is amazing. So ये बात मुझे इनकी अच्छी लगी कि काफ़ी ये कॉन्फिडेंस से बता रहे हैं कि भाई हम हर चीज़ चेक करते हैं। बात करें यहाँ पे कुछ मॉडल्स की, कौन-कौन से मॉडल अवेलेबल हैं, किस-किस प्राइस में, थोड़ा सा आइडिया दे दीजिए, क्या पता कोई जो हमारा व्यूअर हो उसे खरीदना हो।
बिल्कुल, अभी ये बहुत से लोगों के पास बेसिक बॉडी हो जाती है, जैसा three one three two double zero, किसी को जूम लेंस चाहिए तो बहुत से लोग किट लेंस के साथ परचेज करते हैं। This is a zoom lens, इसमें आ, या सत्तर तीन सौ वाला, तो ये आपको सेवन से एट थाउजेंड के रेंज में आ जाएगा इन सच का न्यू कंडीशन में।
ये अपना बेसिक सत्तर तीन सौ वाला है। अच्छा, आपने बताया इसका सात हज़ार प्राइस है, तो नए का नया कितने का आ रहा है ये?
ये न्यू ट्वेंटी थाउजेंड में था, अभी प्राइस ड्रॉप हो गया इसका एटीन थाउजेंड है, बट लगभग एटीन टू ट्वेंटी थाउजेंड का इसका प्राइसिंग चलता है। Seventy three hundred V R, this is auto focus and सत्तर तीन सौ किसी को पुराना वाला वर्जन चाहिए जी वाला, which is a manual, which will cost you three thousand से फाइव थाउजेंड तक। मतलब वो भी किसी का कम बजट है, खुद मैनुअली कर सकते हैं, उनको अच्छा लगता है कि मैं मैनुअली यूज़ करूँ, तो वो लेंस भी हमारे पास अवेलेबल है।
ओके ओके।
या
तो दोस्तों आप देख पा रहे हो ये बिल्कुल एक बेसिक लेंस है, लेकिन कई बार लोगों को ज़रूरत पड़ती है इसकी भी। उसके अलावा ये कौन-कौन से जूम लेंसेज हैं, एक बार जल्दी से सबकी प्राइस ही बताते जाइए।
बिल्कुल। ये फिर टू हंड्रेड फाइव हंड्रेड या आपको पचपन से साठ हज़ार के रेंज में आ जाएगा।
ये है, एक बार थोड़ा सा खोल के दिखाएंगे, एक बार थोड़ा सा इसका क्लोजअप भी ले लेते हैं ताकि दर्शक लोग कंडीशन देख पाएँ।
हाँ बिल्कुल, क्लोजअप भी ले लेते हैं। ये देख देख सकते हैं आप, कंडीशन देख सकते हो आप इसकी।
हम्म। तो ये आप देख पा रहे हैं two hundred to five hundred का we are lens है ये।
Two hundred to five hundred, yes V R lens है। This is for good for wild life, sports photography. अगर आप लैंडस्केप वगैरह लेना चाहते हैं तो perfect lens for your camera.
Okay, तो ये भैया sports photography, wild life photography के लिए क्या प्राइस में है अभी ये?
ये फिफ्टी फाइव टू सिक्स है, ये आपको सिक्सटी में आ जाएगा, ठीक है। अगर इसे और थोड़ा अप कंडीशन हुआ, जैसा बॉक्स वाला हुआ तो सिक्सटी फोर टू सिक्सटी फाइव, और थोड़ा डल कंडीशन रहेगा तो फिफ्टी फाइव थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड के रेंज में आ जाएगा। ये अब ये कंडीशन में आपको सिक्सटी तक दे दूंगा मैं।
ये साठ हज़ार में मिल जाएगा आपको। और वैसे नए का प्राइस कितना है इसका?
ये नए का प्राइस वन लाख तक जाता है आपको।
ओके,
और ये सेम, ये this is absolutely new, this is a demo unit.
हाँ, वो उस कंडीशन तो खैर इसका बहुत बिल्कुल as good as brand new लग रहा है पूरा दिखने में।
आप ये देख सकते हो, हुड वगैरह पे आप देख सकते हो सिंगल, यस यस यस, पूरा सब साथ में है।
ये सब साथ में ही है, पूरा हुड वुड सब साथ में।
इसके साथ भी वन ईयर सर्विस वारंटी है। कभी भी आपको, क्योंकि इतना बड़ा लेंस आप यूज़ करोगे, परचेज़ करते हो तो आपको सर्विस वारंटी ज़रूरी है। तो इसके लिए हम नहीं कि किसी पे भी फोकस कर रहे हैं, सब पे फोकस करके हम वारंटी दे रहे हैं। तो जिस पे आपको ज़्यादा ज़रूरी है service warranty.
Okay okay
If you are going out, आप सिक्स फाइव मंथ्स यूज़ नहीं किया, आपको सर्विस की ज़रूरत पड़ी, you can easily approach us and will do the servicing.
okay okay wonderful. And उसके अलावा ये दूसरा कौन सा निकॉन का लेंस?
This is Sigma, हाँ, this is Sigma lens and this is one fifty five hundred.
अच्छा Sigma, okay
ये भी for good for wild life.
okay, so this is also as good as brand new, ये भी पूरा नया लग रहा है।
हाँ,
हाँ
पूरा मिंट कंडीशन में है ये भी। मेरे पास ज़्यादा करके आपको सर लोग सोचते होंगे सेकंड का मतलब है वो, पर मैं आपको वही आपका माइंड क्लियर करना चाहता हूँ।
हम्म हाँ, ये थोड़ा सा फ्रंट भी देख लेते हैं, काफ़ी एकदम क्लीन है, मिंट कंडीशन है, बहुत हल्का हल्का थोड़ा सा डस्ट है, बहुत मामूली सा, वो तो आप इसको सर्विस करके दोगे अच्छे से।
माइंड सा रहेगा बस रख रखते एब्सोल्युटली ये आपको थर्टी एट तक आ जाएगा सर, थर्टी एट थाउजेंड।
और क्या प्राइस में है ये one fifty to five hundred M M Sigma का? और नया का प्राइस कितना है?
नए का प्राइस है सेवेंटी फाइव।
सेवेंटी फाइव।
यस
तो ऑलमोस्ट आप काफ़ी अच्छे सस्ते हाफ से भी थोड़ा कम में दे रहे हैं।
यस, और चीज़ भी अच्छा दे रहा हूँ मैं। ये मैं माइंड लोगों का क्लियर करना चाहता हूँ कि सेकंड का मतलब ये नहीं कि वो ऐसा, मैं ये बोलूँगा आपको लगभग नए के बराबर मेरे यहाँ स्टोर पे आपको नए के बराबर चीज़ आपको सस्ते में मिलेगी।
जी हाँ,
और वो चीज़ के लिए आप जब स्टोर पे आएंगे या चेक करेंगे वो चीज़ आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट पसंद आएगी, आप लेके जाओगे, मैं अश्योरिटी देता हूँ।
Okay, this is very nice, अच्छा लगा मुझे भी इसका कंडीशन। हालांकि एकदम पूरा ब्रांड न्यू नहीं है, थोड़ा सा मिंट कंडीशन है, but as good as brand new पूरा।
hmm, एब्सोल्युटली।
और ये थोड़ा सा बताइए, ये थोड़ा जैसे थोड़ा लग रहा है थोड़ा रगड़ सा, नीचे स्क्रैचेस हैं इसमें, ये कौन सा है?
हाँ, तो अभी ये है seventy two hundred. This is seventy या एल सीरीज नॉन I S या two point eight this is.
L series? Okay okay हाँ, अब जैसे ये मैं एट अ ग्लांस में देख पा रहा हूँ कि थोड़ा काफ़ी अच्छा चला हुआ है ये, जैसा लग रहा है, तो क्या प्राइस में है ये?
Yes yes yes. ये आपको फोर्टी से लेके फिफ्टी की रेंज में आ जाएगा, ठीक है। ये सत्तर दो सौ टू पॉइंट एट है। आपको एफ फोर में भी चाहिए तो एफ फोर में भी अवेलेबल है। Two point eight I S two I S three भी चाहिए तो वो भी मेरे पास अवेलेबल, मतलब अपडेट से लेके बेसिक।
मतलब जैसे ये इतना थोड़ा रफ लग रहा है, मतलब body wise, but performance is perfect.
हाँ, परफेक्ट परफेक्ट परफॉर्मेंस है,
हाँ, सो यहाँ देख सकते हैं आप, बिल्कुल इसका ग्लास एकदम क्लीन है, और हालांकि बॉडी थोड़ी आप देख पा रहे हो स्क्रैचेस हैं यहाँ पर।
आपको मिल जाएगा। और बाकी सर्विस वारंटी है सर।
तो अब जिसने भी, तो ये इतना फोर्टी थाउजेंड बता रहे हैं इसका प्राइस, और नया कितने का आता है ये सेम?
हाँ, ये फोर्टी में आपको आ जाएगा, बट नया कुछ समथिंग नाइन्टी तक जाता है सर, नाइन्टी तक जाता है।
नाइन्टी तक पूरा। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस हैं यार, अभी मैं ऐसे दिखाऊंगा तो पूरा वीडियो एक घंटे का हो जाएगा इधर, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, इधर भी कितने सारे कैमराज मैं देख पा रहा हूँ रखे हुए हैं। यहाँ कुछ सोनी के हैं, कुछ यहाँ पे फूजी फिल्म के हैं, तो और यहाँ पर कुछ आप एक्शन कैमराज भी हैं, गोप्रो के, हीरो किट है यहाँ छोटी छोटी, ये आप सिक्स थ्री ज़ीरो ज़ीरो देख पा रहे हैं। <clears throat> ये इंस्टा का नया वाला है, Insta three sixty X two, X two वाला, अच्छा ये भी आ गया, इसका मैंने रिव्यू किया पूरा चैनल पे।
Yes, Insta X three X two, ये demo, this is a demo unit, आप देख सकते हो ये भी मैंने
ओके, और ये कितने में है? ये नया है सेकंड हैंड में?
ये डेमो यूनिट है तो लगभग ये फिफ्टी का आ रहा है तो आपको थर्टी में आ जाएगा ये, with one year service warranty.
थर्टी में आ जाएगा। अच्छा हाँ, तो ये नया ही है, तो उतारा भी नहीं आपने इस पूरा।
हाँ नया ही है, कंपनी से आते आते ज़्यादा स्टॉक तो बहुत से जो डेमो पे आप डिस्प्ले पे देखते हो वो सब स्टॉक में कैसे टच किया हुआ चेक करने के लिए, तो ज़्यादा करके वो भी हमारे पास आता है।
ओके हम्म ओके ओके
बाकी सेकंड में आपको अच्छी कंडीशन में रीजनेबल में मिलेगा ही मिलेगा। वंस दे विजिट ना, definitely the audience which are watching right now, you will love the quality, you love the products and बाकी कुछ भी रहेगा आपको कुछ और एक्स्ट्रा चाहिए।
hmm नो आई हमारा देखिए मुस्तफ़ा जी ये चैनल पे आपको लाने का कि आई ट्रस्ट यू, क्योंकि आप जो भी बता रहे हैं, क्योंकि वो चीज़ अगर आप सच में प्रैक्टिस में कर रहे हैं तो इससे अच्छी कोई बात हो नहीं सकती।
बिल्कुल
बिकॉज हम लोग का जो होल पर्पज़ है वीडियो बनाने का वो यही है कि हम लोग जो भी हमारी photography कम्युनिटी है पूरा अक्रॉस द ग्लोब, तो उनको एक बेनिफिट हो सब, क्योंकि अलग अलग तरह के फोटोग्राफर्स हैं, सबका फाइनेंशियल कंडीशन अलग अलग होता है।
बिल्कुल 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 एब्सोल्युटली
आ, हर आदमी जो है महंगे कैमरा से एकदम पैसे डाल के नहीं खरीद सकता। तो एक सेकेंड हैंड जो है दोस्तों एक ऑप्शन हो जाता है जहां पर अगर आपको एक अच्छी प्रो लेवल की बॉडी चाहिए, प्रो लेवल के लेंसेज चाहिए, तो second hand is not a bad option.
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
वहाँ आप जा सकते हैं और अपने बजट के हिसाब से आप यहाँ पर शॉप में आइए, आपको जो भी रिक्वायरमेंट है आप इनसे बात करिए और फिर देखिए क्या सोल्यूशन देते हैं।
बिल्कुल
आखिर में दोस्तों मैं यही कहना चाहूँगा कि चाहे आप सेकेंड हैंड ले रहे हो या नया कैमरा ले रहे हो, आप अपना पैसा इन्वेस्ट करने से पहले उसे अच्छे से जांचिए, परखिए, क्वेश्चंस कीजिए जितना आप कर सकते हैं, अच्छे से सेटिस्फाई होइए, तब जाके आप अपना हार्ड अर्न मनी जो है आप अपने photography गियर्स में डालिए।
हम्म
This is my personal advice to all of you, क्योंकि क्या होता है कि ये एक तरह का एपरेटस है, आज लिया ख़राब, नया कैमरा भी ख़राब हो जाता है, सेकेंड हैंड कैमरा भी ख़राब हो सकते हैं, बिकॉज एवरीथिंग इज़ आज की तारीख में सब इलेक्ट्रॉनिक्स है, तो कुछ बोल नहीं सकते।
यस
बट आपका एज अ बायर आपका फ़र्ज़ होना चाहिए कि आप हर तरह से जांच करें अपने प्रोडक्ट की। और यहाँ पर एक और आखिर में सवाल पूछना चाहूँगा जो बहुत सारे लोग पूछते हैं चैनल पे कि सर हमको सेकेंड हैंड लेना है, और कई बार ये होता है कि चोरी का माल होता है, किसी ने ला के बेच दिया, चला गया, तो उस तरह का तो कुछ लफड़ा नहीं है, सबके बिलिंग आप चेक करते हैं कैसा है?
बिल्कुल बिल्कुल हम्म एब्सोल्युटली, ज़्यादा करके हम जो परचेज़ भी करते हैं ना, हमारा परचेसिंग जो एजेंट रहते हैं वो घर पे जाके विज़िट करके लेते हैं। आप शॉप पे लाओगे, मैं आपको पहले ही बता दूँ, आपको बेचना है किसी को तो अगर आपके पास पूरा प्रॉपर बिल है तो अभी आप शॉप पे ला सकते हो, और एल्स हम पूरा घर पे विजिट करके फैमिली के सामने रिटर्न में हम पेमेंट देते हैं, ऑनलाइन पेमेंट करते हैं, रिटर्न में लेते हैं, पूरा जेन्युइन तरीके से लेते हैं। ऐसा आपको कहीं नहीं देखने मिला।
ओके
बहुत से लोग आपको काउंटर पे ले लेंगे, सब कुछ नहीं चेक करते हैं। हमारी जितनी आप इंक्वायरी करेंगे तो आप खुद बोलेंगे इतना तो कोर्ट में नहीं था जितना आप लोग करते हैं, बट हमारे लिए वो ज़रूरी है बिकॉज हम जेन्युइन चीज़ लेके जेन्युइन तरीके से लोगों को देना चाहें ताकि उनको कोई दिक्कत ना हो आगे और हमको कोई ना हो, और हम सेफली एक जो पीसफुली एक ट्रेड चलता है वो पीसफुली ट्रेड चलना चाहिए।
<laughs> ओके बिल्कुल, thank you so much Mustafa, आपने इतनी सारी जानकारी दी। एक चीज़ मैं और पूछना चाहूँगा, क्या आपकी कोई website है जहाँ ये लोग प्रोडक्ट्स देख सकते हैं, लिस्ट कर रखे हो आपने, या जैसे Instagram पे आपने डाल रखा हो, कुछ इस तरह का है लिंक?
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। Instagram पे हम मोस्टली स्टोरीज़ पे हम प्रोडक्ट्स के फ़ोटोज़ डाल के उसका प्राइसिंग और लिंक्स वगैरह देते हैं। बाकी हमारी ऑफिशियली website है W W dot CAMSIK electronics dot com. आप उस पर जाएंगे, उस पर आपको ओपन बॉक्स प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं, एंड प्री ओन्ड प्रोडक्ट्स मिल जाता है and which are just like new pre open box and on pre owned भी मिल जाएंगे।
okay
जिसको जैसा परचेज करना है, प्राइसिंग जाननी है, ऑर्डर्स करने हैं, आप उस पर भी कर सकते हो। नहीं तो आप Instagram पे जाके हमको डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो, हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन उस पर शेयर कर देते हैं।
ओके, तो ये बहुत अच्छी बात है, इन्होंने सारी इन्फॉर्मेशन दी है, काफ़ी ट्रांसपेरेंट तरीके से बिजनेस कर रहे हैं।
बिल्कुल,
तो दोस्तों आज के लिए मैं इतने रखूँगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो गया है, और आप अपने विवेक से काम लीजिए, अपने पेशेंस से काम लीजिए, और अगर आपको जो भी Camera Body चाहिए तो आप बिंदास होकर इन्हें लिखिए, कॉन्टैक्ट करिए, फ़ोन करिए।
absolutely.
इनका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में लगा दिया है, वहाँ जाके आप इनको जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। So thank you so much Mustafa for your time. और ये आपने एक बहुत अच्छा आज हमारे चैनल पे इस तरह का वीडियो नहीं था जो हमने अभी लाइव आपकी शॉप में आके किया है।
Thank you so much for coming. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और इसके अलावा दोस्तों मैंने कुछ वीडियोस बनाए हैं यूज्ड कैमरा के ऊपर, तो आप वो दोनों वीडियो का लिंक भी मैंने लगा दिया है नीचे। तो अगर आप एक कोई यूज्ड कैमरा खरीद रहे हैं या लेंस खरीद रहे हैं तो आप उन वीडियो को ज़रूर देखिएगा। वहाँ मैंने कुछ पॉइंट शेयर किए हैं कि आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए कोई भी यूज़ प्रोडक्ट खरीदते वक्त। तो आज के लिए इतने रखेंगे। Thanks for watching friends and don't forget to subscribe my channel, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हो तो दिल को बहुत ही अच्छा लगता है। जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.